18 मई की रात करीब 2:30 बजे महाराष्ट्र के पुणे शहर में एक भयानक दुर्घटना हुई। लग्जरी पोर्शे कार ने बाइक को जबरदस्त टक्कर मार दी। इस घटना में दो लोगों की मौत हो गई। इस कार को एक नाबालिग लड़का चला रहा था। अब इस मामले में पुलिस ने बड़ा एक्शन लिया है। पुणे पुलिस ने आरोपी के पिता बिल्डर विशाल अग्रवाल को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी के पिता को महाराष्ट्र के संभाजी जिले से गिरफ्तार किया गया है। दरअसल इस मामले में बाइक से टक्कर मारने वाले नाबालिग लड़के को 12 घंटे के अंदर जमानत मिल गई। इसके बाद नाबालिग लड़के के पिता के खिलाफ मामला दर्ज कराया गया, जिसके बाद आरोपी के पिता को अब गिरफ्तार कर लिया गया है। आरोपी नाबालिग ने हाल ही में 12वीं की परीक्षा दी थी और पार्टी करने के बाद वो लौट रहा था। इस हादसे के बाद वहां मौजूद लोगों ने आरोपी के साथ जमकर मारपीट भी की। आरोपी पिता पर आरोप है कि उन्होंने अपने नाबालिग बेटे को पोर्शे क्यों चलाने दी। बिना ड्राइविंग लाइसेंस के उन्होंने अपने बेटे को कार चलाने दी, ये उनकी लापरवाही है। वहीं जिस पब में नाबालिग लड़के को शराब परोसी गई थी, उस पर भी पुलिस ने मामला दर्ज किया है। पिता और पब पर भी कई धाराओं के तहत केस दर्ज किया गया है। इस भयानक हादसे का एक वीडियो भी कल सामने आया था। आज इस भयानक हादसे का एक दूसरा सीसीटीवी भी सामने आया है। इस हादसे में आरोपी कार चालक और उसके माता-पिता के खिलाफ नागरिकों ने आक्रामक रुख अपना लिया है। नाबालिग कार ड्राइवर के खिलाफ भी कार्रवाई की मांग की जा रही है। कुछ घंटे पहले नाबालिग के पब में शराब पीने का वीडियो भी सामने आया है, जो हादसे का कारण बना। शराब के नशे में ही नाबालिग से ये हादसा हुआ। आपको बता दें कि कल्याणी नगर के एक रेस्टोरेंट में दोस्तों के साथ पार्टी करने के बाद दोनों पीड़ित स्कूटी पर घर लौट रहे थे। जब वह कल्याणी नगर जंक्शन पर पहुंचे तो एक तेज रफ्तार पोर्शे कार ने उन्हें टक्कर मार दी, जिससे उनकी मौके पर ही मौत हो गई। जानकारी के मुताबिक दोनों को टक्कर मारने के बाद कार सड़क किनारे फुटपाथ की रेलिंग से टकरा गई थी। इस खबर में बस इतना ही। ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं।